हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम tripura geography के ऊपर पूरे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को देखने की कोशिश करेंगे। तो ये जो वीडियो रहेगा, ये वीडियो टीपीएससी रिलेटेड कोई भी एग्जाम हो, उन सब एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस पे आपको पूरा इन्फॉर्मेशन tripura geography के ऊपर मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम टॉपिक देख लेते हैं, कौन-कौन से टॉपिक पे हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो ये जो वीडियो रहेगा, ये वीडियो लोग tripura के जो location, international border, hill range, river, tribes. तो ये जो हिल रेंज और रिवर होगा, ये हिल रेंज और रिवर हम ग्राफ के साथ साथ, मैप के साथ साथ आपको समझाएंगे। तो ये जो ग्राफ के साथ या मैप के साथ अगर हम दिखाएंगे, समझाएंगे, एक बार आप समझ जाएंगे तो ये आपके दिमाग में बैठ जाएगा, बार-बार आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा, दोबारा देखना नहीं पड़ेगा, आपको बस ध्यान से इस वीडियो को पूरे अंत तक देखना है। इसके साथ साथ हम बात करेंगे ट्राइब्स के बारे में, एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर के बारे में, डेमोग्राफिक फीचर्स के बारे में, सॉइल टाइप, कैसे सॉइल होते हैं tripura में, क्लाइमेट क्या है tripura का, पावर प्लांट कौन-कौन सा है, कहाँ कहाँ पे है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बारे में बात करेंगे, नेशनल पार्क के बारे में बात करेंगे। तो लगभग tripura के जियोग्राफी के जितने भी पोर्शन है वो सब इस वीडियो में हम कवर करेंगे। और एग्जाम ओरिएंटेड जो questions पूछे जाते हैं जियोग्राफी से, खास करके tripura geography से, उसके जो मैक्सिमम पोर्शन है आप मान के चल सकते हैं कि 90% तक questions इस वीडियो पे आपको कवर हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोकेशन की तरफ चलते हैं। लोकेशन के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत होती है, एक है लॉन्गिट्यूड, दूसरा है लेटीट्यूड। तो हमें पता है कि लॉन्गिट्यूडनल लाइन कौन सा है, जो प्राइम मेरिडियन है हमारा, 0 डिग्री प्राइम मेरिडियन, इसके दो तरफ यानी नॉर्थ और साउथ की तरफ जितने भी लाइन होते हैं उन सब लाइन को कहा जाता है लॉन्गिट्यूडनल लाइन। तो इंडिया की अगर हम बात करें, इंडिया की लॉन्गिट्यूडनल लाइन कौन-कौन सा है, एक जा रहा है यहाँ से और दूसरा यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट के जो लास्ट पार्ट है वहाँ से ये कट करते जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल लोकेशन इंडिया का कितना है, 68 डिग्री ईस्ट से लेके 97 डिग्री ईस्ट तक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से 0 डिग्री शुरू होता है, आगे चल के ये 68 है। तो tripura की लोकेशन क्या होगा, tripura यहाँ पे है, तो tripura की लोकेशन है आप देख सकते हैं यहाँ पे 91 डिग्री 09 मिनट ईस्ट से लेके 92 डिग्री 20 मिनट ईस्ट तक ये जो लो-, लोकेशन है ये है लॉन्गिट्यूडनल लोकेशन tripura की, यानी ईस्ट की तरफ जा रहा है प्राइम मेरिडियन के। ये जो हमारा प्राइम मेरिडियन है 0 डिग्री प्राइम मेरिडियन, इसके ईस्ट के तरफ जितना भी लाइन है वो सब ईस्टर्न पार्ट में आता है। तो इंडिया ईस्टर्न पार्ट के आने के कारण से ये जो लोकेशन होगा इसका ईस्ट में होगा। अब हम लेटीट्यूड की बात कर लेते हैं। लेटीट्यूड यानी वो सारे लाइन जो ज़ीरो डिग्री इक्वेटर के पैरेलल में होते हैं। तो इंडिया की लेटीट्यूडनल लोकेशन क्या है? एक है मेन लैंड की, खास करके 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से लेके 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ तक। तो ये जो लेटीट्यूडनल लोकेशन है इंडिया का। tripura की लेटीट्यूडनल लोकेशन क्या होगा? यहाँ से होके यहाँ तक जो लाइन जा रहा है, ये दो लाइन tripura की लेटीट्यूडनल लोकेशन बताएगी। तो देख लेते हैं कौन कौन सा लाइन है। एक है 22 डिग्री 56 मिनट नॉर्थ से लेके 24 डिग्री 32 मिनट नॉर्थ तक। ये लोकेशन हमारा tripura का है। आपको ये जो लोकेशनल जो वैल्यू है, उस ये जो वैल्यू आपको याद करके रखना है ताकि एग्जाम में अगर पूछा जाए तो आप गलती ना करें। अगला जो है वो है टोटल एरिया। टोटल एरिया कितना है tripura के? वो है ten thousand four hundred ninety one point six nine square kilometre. अब बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। देखा जाता है कि 10,491 सबको पता है, लेकिन पॉइंट के बाद कितना वैल्यू था वो याद नहीं रहता है। एग्जाम में वही पूछा ही भी जाता है, तो पॉइंट के बाद कितना वैल्यू है, तो चार डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू दे देगा। तो इसके लिए आपको याद रखना है पॉइंट के बाद कितना है, point six nine square kilometre. Length कितना है 183.5 किलोमीटर और विड्थ है 112.7 किलोमीटर। अब एक इंपॉर्टेंट लाइन है जिसके बारे में बात करेंगे, वो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये लाइन क्यों इंपॉर्टेंट है tripura के ज्योग्राफी के बारे में हम बात कर रहे हैं तब, क्योंकि ये जो लाइन है ये इंडिया के कुल 8 राज्यों से होते हुए गुजरा है, उनमें से एक राज्य कौन सा है? tripura. इसीलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है ये लाइन। 8 राज्य कौन कौन सा है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, tripura और मिजोरम। अब हम इंटरनेशनल बॉर्डर और स्टेट बॉर्डर की बात करें तो सबसे ज़्यादा लेंथ tripura की जो कुल लेंथ है उनमें से कवर कर रहा है कौन सा? वह इंटरनेशनल कंट्री, वो उसका नाम है बांग्लादेश, जिसकी टोटल लेंथ है 856। दूसरा जो सबसे ज़्यादा लेंथ शेयर कर रहा है वो एक इंडिया का स्टेट है, कौन सा? वो है मिजोरम, जो नॉर्थ tripura डिस्ट्रिक्ट के मैक्सिमम एरिया कवर कर रहा है और साथ ही साथ एक छोटा सा पोर्शन या छोटा सा लेंथ कवर हो रहा है किसके द्वारा? असम के द्वारा। आप यहाँ पे देख सकते हैं असम की जो लेंथ है, लंबाई है, यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी कितना है 53 किलोमीटर। तो मैक्सिमम पोर्शन देखा जा रहा है कि कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक लेंथ कवर हो रहा है बांग्लादेश के जरिए, यानी बांग्लादेश से घिरा हुआ है tripura मैक्सिमम एरिया।
इसीलिए देखा जाता है tripura के जितने भी नदी है वो सारे नदी अल्टीमेटली जाके बांग्लादेश में बहते हैं। हिल रेंज जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है tripura geography का अगर हम पढ़ रहे हैं तो, तो ये हिल रेंज हमें दो चीज़ों से अगुवाई करेगा, दो चीज़ों के बारे में हमें बताएगा। एक हो गया रेंज के बारे में, दूसरा हो गया पीक के बारे में। और साथ ही साथ यही से जो रिवर ओरिजिनेट होते हैं उन सब रिवर ओरिजिनेट पॉइंट के बारे में भी हमें पता चलेगा अगर हम हिल रेंज को पूरे मैप के साथ देखते हैं। तो एक बार मैप देख लेते हैं हिल रेंज के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैप दिया हुआ है हिल रेंज के। तो मेन जो हिल रेंज है tripura में, जम्पुई, साकांग, लोंगतराई, अठारहमुरा और बोरोमुरा। अठारहमुरा हिल रेंज, ये हिल रेंज सबसे बड़ा हिल रेंज है tripura में, सबसे लंबा है ये हिल रेंज। ये लगभग tripura के एक तरफ से लेके दूसरे तरफ से जाके मिल रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो सबसे लंबा हिल रेंज कौन सा हो गया? अठारहमुरा। इसकी लेंथ कितनी है अठारहमुरा हिल रेंज की? इसकी लेंथ है 106 किलोमीटर। जम्पुई हिल, जम्पुई हिल का लेंथ कितना है? 74 किलोमीटर। लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो है वेटलिंगशिप। वेटलिंगशिप क्या है? tripura के हाईएस्ट पीक है, हिल रेंज में से जो हाईएस्ट पीक है जिसका नाम है वेटलिंगशिप। ये कौन से रेंज पे आता है? ये आता है जम्पुई हिल रेंज पे। इसकी हाइट कितनी है? इसकी हाइट है 939 मीटर। अठारहमुरा हिल में जो हाईएस्ट पीक है जिसका नाम है जारीमुरा, इसकी हाइट कितनी है? 481 मीटर। लेकिन इसके हिसाब से लगभग दुगनी हाइट है ये वेटलिंगशिप की, कितनी है? 939 मीटर। लोंगतराई हिल में हाईएस्ट पीक है फेंगपी और इस हिल रेंज की लेंथ कितनी है? 48 किलोमीटर। देवतामुरा एक हिल रेंज है जिसकी लंबाई है 85 किलोमीटर। साकांग हिल रेंज है 58 किलोमीटर। बोड़ोमुरा जो सबसे छोटी हिल रेंज है जिसकी लंबाई कितनी है? 47 किलोमीटर। और इनमें से जो हाईएस्ट पीक है बोरोमुरा जिसकी हाइट कितनी है? 269 मीटर। तो ये सारे इंपॉर्टेंट हिल रेंज हो गए जो सारे के सारे हिल रेंज लगभग पैरेलली है। अब हम रिवर की बात करें तो, तो इंपॉर्टेंट कुछ रिवर है tripura में जिनके बारे में हम बात करेंगे। इनमें से अगर हम रेंज वाइज चले तो जम्पुई हिल रेंज से निकला है दो रिवर, एक है देव रिवर, रिवर देव जम्पुई हिल से निकला है, और दूसरा है जूरी रिवर। जूरी रिवर जम्पुई हिल से निकल के ये धर्मनगर से होते हुए ये बांग्लादेश में चला जाता है। लेकिन ये जो रिवर देव रिवर है, ये देव रिवर जम्पुई हिल से निकल के ये अल्टीमेटली जाके मनु रिवर के साथ मर्ज हो जाता है।
और ये मनु रिवर कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है? ये ओरिजिनेट हुआ है शाकांग से। शाकांग हिल रेंज जो है वहाँ से ओरिजिनेट होते हुए ये मनु रिवर बहते हुए देव के साथ मिलती है और फिर बाद में ये आगे चल के बांग्लादेश में गुजर जाता है। तो ये जितने भी रिवर है वो सारे के सारे नॉर्थ फ्लोइंग रिवर है। यहाँ पे जो रिवर देख रहे हैं आप, कौन सा? ये जो रिवर है जूरी, ये मनु और फिर है धलाई। ये धलाई डिस्ट्रिक्ट से होते हुए पूरा गुजरता है और अल्टीमेटली ये बांग्लादेश में चला जाता है। ये भी एक नॉर्थ फ्लोइंग रिवर है। अगला जो रिवर है इंपॉर्टेंट रिवर जिसकी नाम है, जिस रिवर का नाम है खोवाई रिवर, जो ओरिजिनेट हुआ है कहाँ से? ये खोवाई रिवर ओरिजिनेट हुआ है लोंगतोराई हिल से। लोंगतोराई हिल से ओरिजिनेट होते हुए ये अल्टीमेटली कहाँ पे जाके मिल जाता है? ये बांग्लादेश में चला जाता है। अब एक नॉर्थ फ्लोइंग रिवर में से एक चीज देखने लायक है जो सबसे लंबी रिवर है। सबसे लंबी रिवर कौन सी है? मनु। ये कहाँ से निकला है? ये ये रिवर निकला है शाकांग हिल से, जिसकी लेंथ कितनी है? 167 किलोमीटर। तो ये tripura में सबसे लंबी नदी मानी जाती है, जिसकी लंबाई है 167 किलोमीटर। तो ये शाकांग हिल से निकलते हुए ये अल्टीमेटली बांग्लादेश में जाके गिर जाता है। तो ये सारे हो गए नॉर्थ फ्लोइंग रिवर। अब हम वेस्ट फ्लोइंग रिवर के बारे में बात करें तो वेस्ट फ्लोइंग रिवर में सबसे इंपॉर्टेंट है हावड़ा, जो अगरतला कैपिटल से के बीच में से गुजरा है, जो बड़मुरा हिल से निकला है और आगे चल के ये बांग्लादेश में चला गया। दूसरा है विजय नदी, जो सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट से होते हुए आगे चल के बांग्लादेश में मिल गया है। और तीसरा जो इंपॉर्टेंट रिवर है वेस्ट फ्लोइंग रिवर, वो है गुमती। ये गुमती रिवर बहुत ही इंपॉर्टेंट है tripura के ज्योग्राफी के हिसाब से, tripura के हिस्ट्री में भी इस रिवर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये रिवर कहाँ कहाँ से बनी है? ये रिवर दो उपनदियों से बनी हुई है। दो उपनदी का नाम कौन कौन सा है ये देख सकते हैं आप, रायमा और शर्मा। ये रायमा रिवर कहाँ से निकली? ये लोंगतराई से निकली है और सुरमा रिवर जो है अठारह से निकली है। ये दो रिवर अल्टीमेटली आके तीर्थमुख में मिल जाता है और वहां से ये रिवर गोमती का ओरिजिनेट हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डुम्बुर भी है, जहाँ पे ये दो रिवर के पानी को ठहरा के हाइड्रो पावर प्लांट बनवाया गया है। ये देख सकते हैं आप डुम्बुर। फिर यहाँ से ये रिवर आगे चल के धीरे धीरे पूरा बहते हुए कहाँ पे चला जाता है? बांग्लादेश में चला जाता है। तो ये कौन से रिवर हो गए? ये हो गए west flowing river, Howrah, Vijay नदी, गोमती। ये इंपॉर्टेंट रिवर है जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। tripura की नदियों में सबसे ज़्यादा डिस्चार्ज करती है कौन सी नदी? तो ये है गोमती रिवर। पानी सबसे ज़्यादा डिस्चार्ज होता है इसी रिवर से। और सबसे लंबा नदी कौन सा है? वो है मनु। साउथ फ्लोइंग रिवर है दो। दो साउथ फ्लोइंग रिवर में इंपॉर्टेंट है, एक है मुहोरी और दूसरा है फेनी। तो ये जो मोहरी और फेनी फेनी रिवर खास करके अभी के टाइम पे बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जा रहा है इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट से, क्योंकि बांग्लादेश के साथ जो इकोनॉमिक जोन बनाया गया है, बांग्लादेश के, के साथ जो इकोनॉमिकल ट्रांजेक्शन होने वाले आगे चल के, वो सब इसी रिवर के ऊपर एक ब्रिज बनी है, उसी के ऊपर से ये पूरा कारोबार चलेगा। जिस ब्रिज बनाया गया उस ब्रिज का नाम है मैत्री रिवर या मैत्री सेतु। मैत्री ब्रिज बन, नाम दिया गया है इस रिवर के ऊपर जो ब्रिज बनी है, तो ये उसी हिसाब से इंपॉर्टेंट बन गया है। ये दो साउथ फ्लोइंग रिवर है, फेनी जिसकी लंबाई कितनी है 116 किलोमीटर, ये थ्री अलग अलग स्ट्रीम मिलके एक रिवर बनी है। रिवर मुहोरी जिसकी ओरिजिनेट कहाँ से हुई है, ये देवतामुरा हिल से हुई है और इसकी लंबाई है 64 किलोमीटर। तो tripura के नदियों के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट कौन कौन सा चीज़ें हमें याद रखना है, तो सबसे हो गया सबसे लंबा नदी वो कौन सा है, वो है मनु रिवर। सबसे छोटी नदी हावड़ा रिवर। सबसे ज़्यादा डिस्चार्ज का रिवर कौन सी नदी से होती है, वो है गोमती रिवर। तो ये इंपॉर्टेंट पिक पॉइंट है हमारे रिवर के टॉपिक के ऊपर से। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखेंगे नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। tripura में टोटल एरिया जितना है 10,491.69 किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर, उसमें से फॉरेस्ट रिजर्व कितना है या फॉरेस्ट एरिया के अंडर में आता है लगभग 6,000 के ऊपर, 6,294.29 स्क्वायर किलोमीटर। तो मैक्सिमम एरिया फॉरेस्ट कवर है। उसी के चलते हुए यहाँ पे छह टोटल पीए है प्रोटेक्टेड एरिया, उनमें से चार जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और दो नेशनल पार्क है। चार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन कौन सा है देख लेते हैं हम। सिपाहीजला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये 87 में बनी थी, सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट में है ये, और इसकी टोटल एरिया कितना है लगभग 13.46 square kilometre. Trishna wild life sanctuary जो साउथ tripura गोमती और सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट को मिला के है, जिसकी एरिया कितनी है 163.08 square kilometre. Gomti wild life sanctuary जो है वो सबसे बड़ी है tripura में, जिसकी एरिया है लगभग 400 के आसपास, यानी 383, 389.5।
Four three hundred eighty nine point five four square kilometre. रुआ सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है? गोमती। और दो नेशनल पार्क है, एक है लियोपार्ड नेशनल पार्क जो कहाँ पे है? सिपाही जला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में ही है। और दूसरा है राजबाड़ी जिसका और एक नाम है बाइसोन नेशनल पार्क, ये कहाँ पे है? ये तृष्णा में है, तृष्णा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में ही है। तो ये इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और ये नेशनल पार्क है tripura में। एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर जो बहुत इंपॉर्टेंट है tripura के, टोटल डिस्ट्रिक्ट है 8, सब डिवीजन है 23, ब्लॉक है 58। उनमें से फर्स्ट ब्लॉक कौन सा बनाया गया था? जिरानिया ब्लॉक। रेवेन्यू सर्कल हो गया 32। इंडिया के साथ ये मर्ज हुई थी कब? 15 अक्टूबर 1949 को। सी स्टेट कैटेगरी दिया गया, फिर इसे यूनियन टेरिटरी बनाया गया और आगे चल के ये स्टेटहुड बनी थी। ये डेट इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, इस डेट को आप याद कर लीजिएगा। सी कैटेगरी बनी थी 26 जनवरी 1950, यूनियन टेरिटरी बनी ये 56 को 1 नवंबर 1956 और इसको स्टेटहुड का दर्जा मिला 21 जनवरी 1972। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन कितना है? एक ही है, अगरतला म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन। वार्ड है कितना? 49 वार्ड है इसमें। विलेज डेवलपमेंट कमेटी कितना है? 587, ये अंडर TTAADC के अंडर में है। ग्राम पंचायत कितना है? 591। टोटल ग्राम पंचायत और विलेज कमेटी मिलके है 1158। जिला परिषद है 8, पंचायत समिति है 35। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज सब डिवीजन कितना है हर एक डिस्ट्रिक्ट में वो दिया गया है। पहले 3 डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था, सबसे पहले नॉर्थ, साउथ, वेस्ट, फिर नॉर्थ को तोड़ के धलाई डिस्ट्रिक्ट बनाया गया 1995 में, फिर आगे चल के 2012 में 4 और नए डिस्ट्रिक्ट बनाए गए। तो अभी टोटल 8 डिस्ट्रिक्ट है, 8 डिस्ट्रिक्ट के अंडर में अलग-अलग सब डिवीजन है। सबसे बड़ा सब डिवीजन कंचनपुर सब डिवीजन जो नॉर्थ tripura डिस्ट्रिक्ट में है। टोटल ट्राइब्स, अलग-अलग ट्राइब्स है tripura में, उनमें से सबसे हाईएस्ट पॉपुलेशन कौन सी ट्राइब की है? वो है त्रिपुरी कम्युनिटी की। सेकंड हाईएस्ट है रियांग कम्युनिटी की। और पहले हुआ करता था 19 ट्राइब्स, अब 19 में एक और जुड़ गया है डार्लंग कम्युनिटी, जो पहले कुकी ट्राइब के अंडर में आते थे, तो इनको अब नया ट्राइब का दर्जा दिया गया है। तो अभी फिलहाल हो गया है 20 ट्राइब्स। इनकी अलग-अलग भाषा है, अलग-अलग कल्चर है, रिचुअल्स है। इसके ऊपर अगर आपको जानना है तो हमारे और एक वीडियो है ritual and customs of Tripura, इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके देख सकते हैं, या जो प्लेलिस्ट है हमारे जियोग्राफी ऑफ tripura, वहाँ पे भी ये सारे वीडियो, एमसीक्यू जितने भी वीडियो हम डाले हुए हैं या एक्सप्लेनेशन वीडियो है, वो सारा वीडियो वहाँ पे मिल जाएगा। पॉपुलेशन सेंसस 2011, ये भी इंपॉर्टेंट एक पैरामीटर है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, कुछ सवाल यहाँ से भी आते हैं, तो इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट कुछ कुछ है। सेक्स रेशियो जो इंपॉर्टेंट है 957, लिटरेसी रेट है 87.2%, सेक्स रेशियो है 960, चाइल्ड सेक्स रेशियो जो पहले मैंने बोला था चाइल्ड सेक्स रेशियो होगा वो कितना है 957, और डेंसिटी कितनी है, डेंसिटी है 350। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर है पॉपुलेशन सेंसस के, आप इन पॉइंट को याद रखिए, ये एग्जाम में आने के चांसेस है और एग्जाम में अगर आ गए तो आपको बहुत ही फायदा होगा अगर आप इन सारे पॉइंट को याद रखेंगे तो। क्लाइमेट कैसा है tripura के? क्लाइमेट है ट्रॉपिकल सवाना क्लाइमेट है। टी गार्डन सबसे पहले कब बनी थी? ये ना, ये बनी थी 1916 में। ये सबसे पहला टी गार्डन है हीराचरा, जो कि उनकरी डिस्ट्रिक्ट में है। अभी एक इंपॉर्टेंट वीडियो है हमारा important dates and first in Tripura, जहां पे हमने सारे इंपॉर्टेंट डेट को कंपाइल करके रखे हैं इस वीडियो में। tripura के जितने भी इंपॉर्टेंट डेट्स है उन डेट को, और tripura में पहले इवेंट या पहले व्यक्ति कौन थे इसके ऊपर हमने और एक वीडियो बनाया, वो भी आप देख सकते हैं। तो ये जो सवाल है ये वहाँ पे भी है। First tea garden, first tea garden कौन सा है? हीराचरा। ये कब बनाया गया था? ये बनाया गया था 1916 को। थर्मल पावर प्लांट कहाँ पे है? मोनारचक में। ये कहाँ पे? ये सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट में। लार्जेस्ट इंडस्ट्री tripura में कौन सा है? हैंडलूम। सबसे इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट प्रोडक्ट कौन सा है? रबर। सॉइल कवर, ये एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। सॉइल कवर इंडिया tripura में सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है? इंसेप्टिसोल, ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है। और tripura की जो सॉइल है वो एसिडिक है। सिस्मिक जोन कौन से जोन में आता है? ये जोन 5 में आते हैं tripura, यानी नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट्स है वो सारे के सारे लगभग जोन 5 में आते हैं। तो आज के लिए वीडियो इतना ही। यहाँ पे हमने लगभग tripura के जो इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल प्रोस्पेक्ट है उसके बारे में हम बात किया है, इसके बारे में हम बात किए हैं। अगर आपको geography related, Tripura geography related और कुछ सवाल चाहिए और कुछ जानकारी चाहिए, आप जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। और आप हमारे जो प्लेलिस्ट है tripura geography के प्लेलिस्ट, वहां पे जाके और भी वीडियो से वहां पे देख सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आ रहा है तो जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, हम आपके लिए वो सारे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाएंगे। अगला जो हमारा वीडियो होगा वो वीडियो हम tripura हिस्ट्री के ऊपर लाएंगे, जो एक कंपाइल वीडियो होगा पूरे tripura हिस्ट्री के, जो इंपॉर्टेंट इवेंट हुए हैं, जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो सब हम प्रोवाइड करवाएंगे उस tripura हिस्ट्री के वीडियो में। वो थोड़ा लंबा चलेगा, तो उस वीडियो को आपको देखने के लिए ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन में क्लिक कर लीजिए ताकि वो वीडियो मिस ना हो जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your exam.